मिथुन रासी बालों का आज का रासी फल आज का यानी की 13 अक्टूबर का तो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पुरुश्वत्तम सांडिल्ले और आप देख रहे हैं मिथुन एस्पेशल तो आईए आज का वेडियो सुरू करते हैं दोस्तों अगर आप योग करते हैं ध्यान लगाते हैं तब तो बहुत बढ़िया है और अगर आप योग नहीं करते हैं तो कृपया योग करें वो आपके लिए बहुत फाइदे मंद होगा आज आपको कहीं यात्रा पर भी जाना पर सकता है तो आप यात्रा पर जाएं लेकिन यात्रा के वज़ा से आपको तनाब भी हो सकता है यात्रा आपके लिए फाइदे मंद रहेगा और उसमें आपको आर्थिक लाव कुछ न कुछ अवश्य होगा लेकिन आज आप किसी के विशामने में उदार न बने रहें अगर आप उदार बने रहते हैं तो लोग इसका गलत फाइदा उठाएंगे और फिर आपको नुक्षान अवस्य हो सकता है आज आप किसी के विशामने जरूरत से ज़्यादा जजबाती ना बने अगर आप जजबाती ज़्यादा बनते हैं तो वो आपका बना बनाया काम भी बिगार देगा और खास करके तब जब आप अपने किसी पिड़ी आदमी के शाथ जरूरत दोस्ताना मिजाज में आज जाएंगे तो जजबाती बिलकुल भी ना बने फिर वो आपके लिए सही नहीं होगा आज आप जहां कहीं काम करते हैं वहां आपके कर्मचारी या फिर सह कर्मी आपको समझाने का प्रयास आज बहुत ज़्यादा करेंगे और अगर आपको आज कहीं यातरा पर जाने का मौका मिले तो आप यातरा पर अवश्य जाएं इससे आपको कुछ ने कुछ आर्थिक लाग अवश्य होगा अगर आपके स्वास्त बात करें तो आज अपने स्वास्त का आप खास ख्याल रखें आज कुछ ऐसा आप न खाफी लें जिससे आपके स्वास्त पर असर बढ़ जाए आज आप किसी को खुश करने के लिए ज्यादा खर्च ना करें अगर आप किसी को खुश करने के चकर में अपना पौकेर ढिला कर लेते हैं तो फिर आगे जाकर आपको आर्थिक प्रवलम का शामना करना पर सकता है आज आपके बरे बुजुर्ग अगर आपको कुछ भी कहें कोई सलाह मसबरा दें तो आप उशे मानें क्योंकि वो हमेशा आपके काम की ही बात करेंगे तो प्यारे मित्रों बस ये था मित्रों रासी वालों का आज का रासी फल तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और पसंद भी आई होगी तो कृपया आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें घंटे को आल पर आन कर लें तो दुबारा मिलते हैं एक नई वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जय हिंद जय भारत वंदे मातरम हर हर महादेब जय सिपशंकर संभू के लाजपति जय मादुर के